नमस्कार दोस्तों, क्या हाल चाल है? तो आज का सेशन लाइव करना था, लेकिन आज टाइम थोड़ा कम है, तो लाइव ना जाने की बजाय मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड आपको एक रिकॉर्डेड वीडियो दे रहा हूं। आप इन क्वेश्चंस को Atomic Structure के जरा ध्यान से कीजिए। तो बच्चों शुरुआत करते हैं आज के अपने सेशन की। Atomic Structure के सवाल हम लोग करेंगे, ये रहे। हाँ जी, very good, nice PPT. The ground state energy of hydrogen atom is minus 13.6 electron volt. The energy of second excited state of helium plus ion in EV is. बहुत आसान है, वैसे ही देखो ना, आप करते क्या हो बेटा, हमें फॉर्मूला ही बड़ा प्यार से पता है। जो एनर्जी थी ना, याद है, माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स, ये जो वैल्यू दी जाती है ना, इसको मान लो जो भी अमाउंट दिया जाए, इसको ई नॉट ले लो, यानी ये ग्राउंड स्टेट की हो गई। बोर्स थ्योरी एप्लीकेबल, एप्लीकेबल ही उसके लिए थी जो सिंगल इलेक्ट्रॉन स्पीशीज है, क्योंकि आप लोगों ने वो बोर वाला जो डेरिवेशन का वीडियो है वो देखा होगा और उसमें मैंने क्या लिखवाया है, मैंने ये बताया है कि किस तरह बोर भाई साहब की थ्योरी क्यों सिर्फ सिंगल इलेक्ट्रॉन स्पीशीज के लिए ही एप्लीकेबल है। मैं जानता हूँ कुछ बच्चे मुझसे कह भी रहे हैं सर वीडियोस तो हैं आपके चैनल पे, बट हमें सीक्वेंसिंग में दिक्कत आ रही है। बच्चों इसके लिए मैं परसों तक आपसे वक्त लेता हूँ, मैं एक छोटा सा ब्लॉग बना के, वर्डप्रेस पे ब्लॉग इजीली बन जाता है, सभी चैप्टर्स का सारा मटेरियल अलाइन कर दूंगा जिससे आपको पूरी हेल्प मिले, और नोट्स वगैरह भी उस पर आपके अपलोड करना शुरू कर दूंगा अलॉन्ग विद बेटर क्वेश्चन, ताकि आपको प्रैक्टिस कहाँ से करनी है इसकी समस्या भी खत्म हो जाए। क्योंकि कितने क्वेश्चन करें, कितने सवाल करें, कैसे करें, जो ये क्लास में डिस्कस हो रहे हैं ये क्या सफिशिएंट है या और भी करने हैं, उनके डाउट किस तरह होंगे, एक यूनिफॉर्म बन जाएगा उस ब्लॉग के ऊपर। ठीक है, परसों तक का वक्त दो, तब मैं उसको करूँ। तो यहाँ पर मैंने वो जो बोर के सारे डेरिवेशन बताए थे, अपने साथ पूरा एक लेक्चर लिया था, उसको ध्यान से देख लेना। E is equal to E naught, और ये होता क्या है बेटा, Z square upon N square. ये क्वेश्चन नंबर नहीं लिखा मैंने, वन जो डिस्कस करा। अब जरा सवाल को ध्यान से पढ़ेंगे, ऑब्जर्वेशन का खेल है। माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स दिया हुआ ये, ये है, कहता है हीलियम प्लस का सेकेंड एक्साइटेड स्टेट। अरे भाई हम जीरो वाले ग्राउंड फ्लोर को हम जीरो कहते हैं, बट एटम के लिए ग्राउंड फ्लोर वन है, तो ग्राउंड फ्लोर वन हो गया ना इसका, वन फर्स्ट इज ग्राउंड, तो फिर पहला एक्साइटेड आपका आएगा सेकंड में, सेकंड एक्साइटेड आएगा थर्ड में, तो एन क्या हो गया इसमें थ्री, और हीलियम है तो जेड क्या है इसमें टू, तो जेड हो गया टू, एन हो गया थ्री, माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स, और ये अपना टू बाई थ्री, अब ऑप्शन देख लो, सत्ताईस चौवन तो वैसे उड़ गए, हो ही नहीं सकते, छः ही होगा, तीन भी नहीं है, कोई चार में नहीं जा रहा, वो थ्री में जा रहा है, थ्री से डिवाइड करके टू से मल्टीप्लाई है। क्लियर है मामला? कितना आसान हलवा सा सवाल था बिल्कुल जी। चलिए जी आगे उठाते हैं। ये 2019 के हैं, 2020 वाले सेकेंड राउंड। एक थोड़ा सा शेड्यूल भी आपको दे दूंगा किस दिन किस हफ्ते में कैसे क्या चीज़ हो रही है। फरवरी वाले टेस्ट के लिए हम थोड़ा सा ट्वेल्थ वाली चीज़ें आपको ज़्यादा होनी चाहिए, ज़्यादा आएंगी वो, और फिर ग्रेजुअली हम चलते चले जाएंगे सारी बातों के साथ। कल इक्कीस तारीख है, इनऑर्गेनिक भी आना शुरू हो जाएगा। कल वैसे मैंने कल के लिए देखा जाए तो आपका लेक्चर डला हुआ है मेटलर्जी वाला, पी ब्लॉक वाला, ठीक है, उसका लिंक मैं शेयर करूंगा इसके डिस्क्रिप्शन में। अगला सवाल है, heat treatment of muscular pain involves radiation of wavelength of about 900 nanometre. कहानी बना रहे हैं भैया, दी तो वेवलेंथ है, सवाल में पहचानने की कोशिश करो दी क्या है, wavelength. Which spectral line of H atom is suitable for this purpose. हाय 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 भाई साहब, चार दे रखे हैं और आपसे कह रहा है कौन सा सूटेबल है। आर एच भी दे दिया तो आपसे चाह ही रहा है कि आप वही लगाइए, मतलब इससे ज़रा क्लियर कह लेगा। डेटा भी दे दिया कि लगाओ भैया आर एच, हम तो जानते हैं formula R H Z square one by N one square one upon N two square. याद होगा उसी वीडियो में मैंने कहा था आर एच फैक्टर और बोर्स के एनर्जी डेरिवेशन में जो इंटरेक्शन है वो बोर को वैलिडेट करता है। आसान चीज थी लेकिन सोचना पड़ता है, अप्लाई योर ब्रेन वाइजली। अब तो बहुत आसान है भैया, चारों कॉम्बिनेशन जो दे रखी हैं उनको डालते चलो। पाश्चन की तीन है, ये तीन तीन का स्क्वायर करोगे, इन्फिनिटी तो इन्फिनिटी है ही, उसको छोड़ दो। और क्या था, एक और था ना, हाँ फाइव, तो three square minus one upon five square, और आर एस की वैल्यू भाई ने दे ही रखी है। बड़े आनंद से आप इसको निकाल सकते हैं, जिसमें नाइन हंड्रेड नैनोमीटर आ जाए, ठीक है, वो आ जाएगा। आप कहेंगे सर आप ये एच दे रखा है, सी दे रखा है, हाँ जो बच्चा लगाना चाहे लगाए, लगना है नहीं, परेशान होना है नहीं। तो सिंपल सिंपल आपको लैम्डा निकालना है और काम खत्म करना है, जिसमें नौ सौ आ जाए वो आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये चारों निकालोगे। जो क्वेश्चन मैं आपको क्लास में कहता हूँ करो तो उसको कॉपी में करके एटलीस्ट कमेंट बॉक्स में उसका आंसर भी लिखो, सो that एक अकाउंटेबिलिटी रहेगी कि हाँ आपने ये किया, कि कोई देख रहा है आपका आंसर। आप कहेंगे सर आप देख पाओगे, मैं देख पाऊँ ना देख पाऊँ, आपको ये तो मानना है ना कि सवाल करना है, गुरुजी ने कहा है करना पड़ेगा। अगला आगे de Broglie साहब की बात कर रहे हैं, याद है डुअल नेचर, So the de Broglie wavelength associated with the photoelectron varies with the frequency, varies with the frequency of the incident radiation. ठीक है जी, अब ये de Broglie को वहां घुसा रहा है। अच्छा जी, यानी दो बातों पे, दो पुर्जों पे खेल रहा है। पहला de Broglie, that is lambda is equal to h upon m v, third question है ये। और दूसरा फोटो इलेक्ट्रॉन की बात कर रहा है, यानी photoelectric effect, h nu, h nu naught plus half m v square. Photoelectric effect के ऊपर भी फिर अगेन इसी चैनल पे एक वीडियो है, तो भी आराम से हो सकता है आपसे, कोई दिक्कत नहीं। ठीक है मेरे बच्चे, अब क्या खेल है ध्यान से देखना। अब यहां इस सवाल को ध्यान से पढ़ो। The de Broglie wavelength associated with a photo electron varies with the frequency v and v naught, यानी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी और वैसे नॉर्मल जो इंसिडेंट फ्रीक्वेंसी है वो। हाँ तो कुछ नहीं है ना, इन दोनों में कॉमन क्या दिख रहा है? फ्रीक्वेंसी तो कॉमन ही, वेलोसिटी है जी। आय हाय आनंद। तो भैया आप करना क्या है, इसको इधर ले जाओ, एच ये होता है half m v square, velocity निकालनी है तो v square is equal to two h है ना जी, v minus v naught upon m, और v क्या हो जाएगा फिर, इसका पावर यानी रूट है ना, की पावर हाफ, खत्म, बिंदास, कोई टेंशन नहीं। इस भाई को यहां फेंको, lambda is equal to h upon m two h v minus v naught upon m की पावर वन बाई टू, यही है। एम भी फिर ये अंडर रूट एम है तो अंडर रूट एम आ जाएगा ये भी, है ना, क्योंकि m is what, under root m, under root m, तो ये भी अंदर घुस जाएगा, नीचे वाला एम कट जाएगा। अब ये ऐसा देखो ऑप्शन में दे रखा है, अरे ये तो बहुत ही हलवा दे रखा है, सेकंड ऑप्शन हो गया इसमें, क्योंकि हमारा भी तो ये आ रहा है we proportionality के साइन पे मांग रहा है ना, तो प्रोपोर्शनलिटी पे तो हमारा यही हुआ ना। देख रहे हैं आप सर, पता नहीं JEE Main कैसे होगा, इतना सारा स्टडी मटेरियल है। मेरे बच्चे बेसिक पढ़ के देख, सवाल को ढंग से पढ़ के देख, ऑब्जर्वेशन अच्छी लेके देख, हो जाएगा। और दुखी होता रहेगा तो नहीं होगा। अगला सवाल उठाते हैं, what is the work function. देख रहे हैं photoelectric effect पे पेला है, बोर की एनर्जीज पे पेल दिया। मैं कल भी आपसे ये कह रहा था। What is the work function of the metal if the light of wavelength 4000 angstrom generate photoelectric photoelectrons of velocity this? हाँ, इसी चीज को खेल गया।
बच्चे अगर photoelectric effect नहीं आता तो चैनल पे एक बार वो फिर से देखो, मैंने उसमें बड़ा क्लियर बता रखा है कि ये जो एच न्यू नॉट है इसी को बोला जाता है वर्क फंक्शन। क्यों बोला जाता है वो बहुत डिटेल में समझाया है। Plus half M V square, इसे स्टॉपिंग पोटेंशियल क्यों बोला जाता है ये भी मैंने समझाया है। चलो इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में देने का याद रखूंगा मैं, देने हैं इसका तो अभी काम कर रहा हूं मैं, थोड़ा देर में ही आएगा लेकिन आ जाएगा। बस फिर तो भाई क्या कहता है, वेवलेंथ दे रखी है और इतनी वेलोसिटी है। वेवलेंथ है तो मतलब इसको एच सी अपॉन लैम्डा कर दो, लैम्डा दिया हुआ है, कितना दिया है 4000 आंगस्ट्रॉम, यहाँ लगा देंगे हम इसको 4000 आंगस्ट्रॉम। कितना आसान है, हलवा चीज है, परेशानी वाली बात नहीं। ये निकालना है, इसको एक्स कह दो, प्लस हाफ एम, इलेक्ट्रॉन का तो फिर मास पता ही है, और वेलोसिटी कितनी है सिक्स इंटू टेन की पावर, यहाँ पर वेलोसिटी लगा दो। ये दिया है, ये दिया है, ये कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है, ये एक्स निकालना है। बिल्कुल डायरेक्ट, आसान था। बताइए क्या परेशानी थी भैया। If the de Broglie wavelength of the electron, अच्छा जी फिर de Broglie पे सवाल है ये। If the de Broglie wavelength of the electron in nth Bohr orbit in a hydrogenic, hydrogenic atom होना चाहिए is equal to 1.5 pi A naught, इसको थोड़ा ठीक कर लेना, ये एटम की फॉर्म में रहेगा, हो जाता है बेटा, अभी आपके लिए बन रहा है धीरे धीरे चीजें। Then the value of N by Z is, observation में देखो भाई साहब, value of N by Z पूछ रहा है और दिया क्या है मुझे, de Broglie wavelength. Question आ गया ये है ना, कौन सा था क्वेश्चन ये, फिफ्थ। अब बड़ी सीधी सी बात है, de Broglie wavelength से इसे कैसे निकालेंगे, एन बाई जेड को कैसे निकालेंगे। देखो ये एन बाई जेड का रिलेशन और एम वी का रिलेशन, लैम्डा का रिलेशन कहीं से निकल सकता है। हमें ये पता है N H upon two pi is equal to M V R, ये तो पता है ना। एन और जेड का रिलेशन are से तो निकल ही सकता है। सर are से कैसे निकलेगा? भाई साहब आर से निकलने के लिए हमने देखो आपको उसी वीडियो में डेरिवेशन है रेडियस का, डेरिवेशन है वेलोसिटी का, है ना, डेरिवेशन है रेडियस का, डेरिवेशन है वेलोसिटी का, डेरिवेशन है एनर्जी का। तो आपको अगर ध्यान है तो रेडियस हमने क्या बताया था, हमने रेडियस निकाला, उसमें भी एक कांस्टेंट है, एन स्क्वायर बाई जेड पे जाता है। कांस्टेंट रेडियस का भी ले लूँगा तो ये are not लेके अपना जो है are not, क्या इसने क्या दे रखा है मुझे, ए नॉट दे रखा है, तो मैं ए नॉट ले लेता हूँ, और आसान है मेरे लिए, कितना आसान चीज़ है, A naught N square by Z. आहा, अब विजुलाइज करना जरा, बड़ा आसान है। एम वी को नीचे ले आओ, N H upon M V two pi R. ओए होए होए होए, ये मैंने सोचा कैसे? मैंने फिर क्वेश्चन को पढ़ा, क्वेश्चन कह रहा है if the de Broglie wavelength of the electron in nth orbit, अरे इन nth orbit, ये पेन अपने आप ही पकड़ता है, in a hydrogenic atom is equal to this. अच्छा ठीक है, ये de Broglie wavelength दी है, लैम्डा दिया है मुझे, एच अपॉन एम वी दिया है। A naught is Bohr radius, Bohr radius मैंने यहां पर इसलिए ए नॉट लिखी, और एन स्क्वायर बाई जेड होती है, रेडियस निकालनी है इसकी। तो आर की जगह क्या लिखूंगा, ये एच अपॉन एम वी की जगह जो दे रखा है वो लिखूंगा। क्लियर है बात मेरी? तो ये दे रखा है 1.5 पाई ए नॉट, तो n into 1.5 pi A naught, और यहाँ क्या हो जाएगा 2 pi A naught N square by Z. अब देखो एन से ये स्क्वायर कट गया, ए नॉट पाई से ये कट गए, N square by Z, N by Z क्या हो गया 1.5 by 2 is N by Z. सोचना ऑब्जर्वेशन के साथ है। सवाल को देखो, यहाँ पर उसने कोई बहुत बड़ा आपसे एमएससी का सवाल तो नहीं पूछा था जो हम बड़ी-बड़ी किताबें करते जाएं एमएससी बीएससी की और हम कहें कि नहीं हम तो हम हिला डालेंगे, क्वांटम केमिस्ट्री पूरी कर डालेंगे, आज तो टनलिंग भी पढ़ लेंगे, पार्टिकल इन ए बॉक्स भी पढ़ लेंगे। क्यों पढ़ लेंगे भाई, बावले हो, सिंपल चलो ना यार, जैसे JEE Main पूछ रहा है, jee advanced पूछ रहा है, वैसे चलो। कितना सिंपल उसने बात कही, थोड़ा वो आपका एप्लीकेशन ऑफ स्किल को देख रहा है। यहाँ पर वो कहता है if the de Broglie wavelength of the electron in nth orbit, nth Bohr orbit rather, in a hydrogenic atom is, वो नहीं चलो hydrogenic atom is equal to 1.5। ये de Broglie wavelength है, है ना, ए नोट बोर रेडियस है, यही इसने कह दिया। इसी बात पे इसने कह दिया कि मे-, मेरे भाई रे-, इसका लैम्डा का रेडियस से रिलेशन देख। लैम्डा का रेडियस से रिलेशन कैसे दे सकता हूं? रेडियस का रिलेशन तो मैं एक ही जानता हूं, N H upon two pi is equal to M V R. लगाओ बस, फिर तो मालूम हो ही गया। फिर देखना था N H upon two pi is equal to M V R, M V नीचे लाए, बन गया, इजी, आसान।
अगला, size of the isoelectronic species, isoelectronic जिनके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम हो। सी एल माइनस क्या है 18, आर्गन क्या है 18, सी एफ टू प्लस क्या है 18, तो इनके सबके इलेक्ट्रॉन सेम, आइसोइलेक्ट्रॉनिक। अफेक्ट किससे होता है? ये तो बिना ऑप्शन पढ़े कर सकते हो, न्यूक्लियर चार्ज से, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज से इफेक्ट होती है वो, ये तो सीधा ही सीधा ऑप्शन 2 है। तो अगला देखें, एक क्वेश्चन और था इसमें शायद, हाँ last, the quantum number of the 4 electron are given below, और इंक्रीजिंग एनर्जी निकालनी। एनर्जी कैसे निकलती है? एन प्लस एल से। quantum numbers वाले वीडियो में डाला भी हुआ है मैंने। एन प्लस एल देखो, फोर प्लस टू कितना है सिक्स, थ्री प्लस टू कितना है फाइव, फोर प्लस वन कितना है फाइव, बट इसका एन बड़ा है। सेकंड और थर्ड में देखो ध्यान से, सेकंड और थर्ड में एन प्लस एल सेम है, बट अगर एन प्लस एल सेम हो जाए तो मैंने क्या बताया, जिसका एन बड़ा हो, एन इसका बड़ा है और इसका 4 है, तो बस फिर सबसे ज़्यादा 1 की है, 1 वाले ये दो ऑप्शन है, फिर उसके बाद 3 की है, ये एक ही ऑप्शन है, 3 हो गया, बस फिर आगे जाऊंगा ही नहीं। ऐसे आप करोगे। बच्चों जिन्होंने अभी भी हमारा चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किया है, आप चाहो सपोर्ट करना चाहते हैं, आप इसको चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सपोर्ट आपकी भी है, मेरे एफर्ट भी हैं। परसों तक ये ब्लॉग भी डालूंगा, कल आपका टेस्ट भी रहेगा और मेटलर्जी वाले वीडियो जो है आपको देखना भी है, वो ऑलरेडी चैनल पे है, तो कोई खास दिक्कत नहीं आनी चाहिए आपको। एफर्ट लगाओ। कमेंट आज पढ़ूंगा, आई होप कोई डाउट वगैरह आपने डाले होंगे, अच्छा लगेगा अगर डाउट डाले हैं तो। ऑर्गेनिक का वीडियो आना है, एक बच्चे का डाउट अटका हुआ है, आई एम रियली सॉरी बेटा, 4-5 दिन से नहीं दे पाया हूँ, जल्दी दूंगा उसको क्योंकि सीरीज़ बहुत चल रही है। ठीक है, आई होप जो समझा रहा हूँ समझ में आया है। एटॉमिक का भी एक रिविज़न आपका हुआ है इसमें। फिर देखो बोर की एनर्जी पूछता है, रेडियस पूछता है, quantum numbers का आपने वीडियो देख ही लिया होगा। चलिए मिलते हैं आपसे कल के टेस्ट के लिए, ऑल द बेस्ट। कल के टेस्ट में काफ़ी कुछ चीज़ें पूछूंगा, लेकिन पूछूंगा इन्हीं तरह के सवालों से, jee Main के पुराने सवालों से। All the best, good night, take care बच्चों।